उसका इंतजार हमें करना है। आप किसी का इंतजार कैसे करते हैं? अपने दोस्त का, अपनी सहेली का, अपने बॉस का, या फिर परमेश्वर का? आमीन। आपको पता है परमेश्वर ने आपको दुल्हन कहा है। हमें परमेश्वर ने अपनी दुल्हन बनाया है। आमीन। वो हमारा दूल्हा है। आमीन। तो दुल्हन के अधिकार जो हैं, परिपक्वता जो है, पवित्रता जो है, वो हमें बना के रखनी है। Hallelujah, praise the Lord. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा, देखिए, शैतान जानता है कि वो परमेश्वर के सामर्थ्य को तोड़ नहीं सकता। शैतान जानता है कि जिसको उसने चुना है उसको उसको पीछे निकालना बहुत मुश्किल है। शैतान जानता है परमेश्वर सामर्थी है, जो वो चाहता है वो होगा। परमेश्वर ने हमको चुना ताकि हम उसके राज्य में उसके साथ चलें, उसके अधिकारी हो जाएं। शैतान जानता है। अब शैतान क्या चाहता है कि हमें हमारे स्वभाव में, हमारे जीवन में वो रुकावटें लेकर आए जिससे हम कमजोर पड़ जाएं, जिससे हम अपनी पवित्रता को खो दें, जिससे हम उस अधिकार को खो दें जो परमेश्वर ने हमें दिया है। हारा हुआ है शैतान, उसके पास कोई शक्ति नहीं है। हालेलुया। वो सिर्फ ये चाहता है कि एक मसीह कमजोर हो जाए, एक विश्वासी अविश्वासी बन जाए। हालेलुया। तो आज मैं आपको अवगत कराऊंगा कि वो कौन सी रुकावटें हैं जो शैतान आपके जीवन में लेकर आता है। 430 साल तक इजरायलियों को परमेश्वर ने मिस्र में दासत्व के रूप में रखा। हालेलुया। 430 साल के बाद वो उसको निकालने के लिए उसने मूसा को भेजा। Praise the Lord. और आपने देखा कि किस तरह से निर्गमन में, एक्सोडस में परमेश्वर ने 10 विपत्तियां मिस्रियों पर डाली और उन 10 विपत्तियों की वजह से वो अपनी प्रजा को, अपने लोगों को वहां से निकाल ले आया। लेकिन उन 10 विपत्तियों के बीच में शैतान ने कई चालें चली, कई रुकावटें की, कई बहाने बनाए फिरौन के जरिए।
वो बहाने क्या थे कि ताकि इजरायलियों में एक मन, एक भावना, एक समर्पण, एक विचार ना हो। शैतान का मकसद है कि आपको वो आपकी एकता को तोड़े। इसलिए आपके घर में भी अगर दो विचार हैं तो आपके घर में परमेश्वर की शांति काम नहीं कर पाएगी, नहीं करेगी। और शैतान का मकसद यही होता है कि घरों में दो विचार लेकर आता है। पति पत्नी एक तरीके से नहीं सोचते, अगर पति पत्नी सोच रहे हैं तो बच्चे एक तरीके से नहीं सोचते हैं। कहीं ना कहीं शैतान चाहता है कि एक मन एक दृष्टिकोण के से आप दूर रहें और वो अपनी चाल में कामयाब हो जाए। हालेलुया। मूसा और और हारून फिरौन के पास कई बार गए, सिर्फ एक ही उद्देश्य से कि परमेश्वर चाहता है कि मेरी प्रजा मेरी उपासना करे। क्या चाहता है परमेश्वर? हेलो, क्या चाहता है परमेश्वर? स्वर्ग में जाकर आपको क्या करना है? आमीन। क्या चाहता है? और कुछ नहीं चाहता वो। जब शुरू शुरू में मूसा गया था फिरौन के पास और उसने देखा कि अरे ये तो चाल चल रहे हैं, उसने कहा ऐसा है ये लोग भूसा भी खुद लाएंगे और ईंटें भी उतनी ही बनाएंगे जितने पहले बनाते थे। कठोर दंड, इन्होंने मेरे सामने आवाज उड़ाई है, कठोर दंड। क्या परमेश्वर ने मूसा के द्वारा कहा फिरौन से कि इनकी मजदूरी कम कर दे? क्या परमेश्वर ने कहा कि भाई इनको ईंटें बनाने दे और भूसा तू दे? क्या कहा परमेश्वर ने? उसने एक ही बात कही, मेरी प्रजा को जाने दे कि मेरी प्रजा उपासना करे। आमीन। उपासना, परमेश्वर की उपासना। आज हम यहां कलीसिया में क्यों इकट्ठा होते हैं? उपासना के लिए, आराधना के लिए। आराधना क्या है? आराधना कैसे करनी चाहिए? हम अपने बलिदानों के साथ आराधना करते हैं, हम संसार के साथ आराधना करते हैं। जब इब्राहिम इसहाक को लेकर मोरे पर्वत पर गया था, जा रहा था, तो उसने अपने सेवकों से क्या बोला?
मैं और ये लड़का जा रहा है और जाके तेरी आराधना करेंगे। उसने अपने बेटे को बेटा नहीं कहा, लड़का कहा। उस समय आप पढ़िएगा कि मैं और ये लड़का जा रहे हैं उपासना के लिए, क्योंकि उस आराधना में इब्राहिम नहीं चाहता था कि मेरे अंदर रिश्तों का भाव आए, रिश्तों का बंधन आए। नहीं, उसने नीचे ही सोच लिया था कि मुझे इस लड़के को बलि करना है क्योंकि परमेश्वर की आज्ञा है। इसलिए उसने कहा था मैं और ये लड़का जा रहे हैं आराधना करने के लिए, मैं और मेरा बेटा जा रहे हैं आराधना के लिए नहीं, मैं और ये लड़का जा रहे हैं आराधना करने के लिए। Bible क्या बताती है, प्रभु क्या बताता है? जब हम चर्च में आए, जब हम उसकी आराधना करने के लिए इकट्ठा हो, तो हम सिर्फ और सिर्फ उसकी उपस्थिति और अपने आप को एक कर लें, हम अपने आप को उसमें बसा दें। आराधना क्या है? उसमें एक हो जाएं। आराधना में अगर आप ये याद करते हैं कि मेरी आवाज कैसी है, म्यूजिक कैसा है, कितने लोग सुन रहे हैं, कितने लोग मुझे समझ रहे हैं, नहीं, आराधना में पूरी ईमानदारी के साथ उसके साथ जुड़ जाना, कुछ भी याद नहीं होना चाहिए हमें, सिर्फ उसके सिवा। आमीन। जिस दिन हम इस रवैये से आराधना करेंगे, जिस दिन हम इस विचार को अपने मन में बसा लेंगे, जिस दिन हम ये भाव अपने मन में ले आएंगे, परमेश्वर आपको मिल जाएगा। आज हम चर्च आते हैं, अधूरे मन से आते हैं और अधूरे मन से जाते हैं, समस्याएं लेकर आते हैं और समस्याओं के साथ ही घर जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम मन से नहीं आए, हमारे अंदर विश्वास नहीं है कि हम जा रहे हैं प्रभु के पास और आज मेरी हर समस्या का अंत होगा। आमीन। क्यों? क्योंकि शैतान, आप शैतान को अपने साथ लेकर आते हैं। आप जब घर से निकले थे तो आपने शरीर को तो भोजन दिया, लेकिन आत्मा को भोजन नहीं दिया। आपकी आत्मा कमजोर है, आपका शरीर तो ऐसे आ रहा है, hello, praise the Lord, hallelujah, oh hello, very good, praise the Lord, hallelujah. लेकिन एक आपकी आत्मा ऐसे आ रही है, आपकी आत्मा अंदर है जो कमजोर है।
क्योंकि आप उसको बल नहीं दिया, क्योंकि आपका मकसद शरीर है, आत्मा है ही नहीं। आमीन। परमेश्वर ने, यीशु ने बलिदान किया ताकि आप अनंत काल का जीवन पाएं। उसने अपनी आत्मा आपको दी ताकि आप सर्वस्व और उस सामर्थ्य पिता को जान सकें, ताकि आप आत्मिक जीवन जिएं। शारीरिक जीवन जीने के लिए परमेश्वर ने आपको नहीं चुना है। Praise the Lord, hallelujah. जब मूसा फिरौन के पास गया तो फिरौन ने तीन बातें, तीन तरीके से मूसा को रोकने की कोशिश की, और वही आपके जीवन में भी होता है। आज मैं इस पर थोड़ा प्रकाश डालूंगा कि तीन बातें। Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Exodus 8:28, निर्गमन आठ का अट्ठाईस, एक्सोडस 8:28 में फिरौन ने एक पॉइंट उठाया कि आप उपासना करने जा सकते हैं, प्रार्थना करने जा सकते हैं, लेकिन एक शर्त है। हालेलुया। देखिए क्या पढ़ी, जल्दी पढ़िए एक्सोडस 8:28।
फिरौन ने कहा, मैं तुमको जंगल में जाने दूंगा कि तुम परमेश्वर अपने परमेश्वर यहोवा के लिए जंगल में बलिदान करो, केवल बहुत दूर न जाना।
या हम्म हाँ, केवल बहुत दूर मत जाना। यही है शैतान की शर्त, यही है रुकावट। आपको परमेश्वर चुनता है, शैतान को, शैतान को कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप Bible पढ़ते हैं, शैतान को कोई परेशान नहीं है, प्रॉब्लम नहीं शैतान को। आप रोज आए चर्च, वो क्या चाहता है? आप दूर तक ना जाएं, आप गहराई में ना जाएं, आप वचनों को ना समझें। Bible लेके उठाते उठा के फिर फिर ही आप, शैतान को कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस Bible के वचन आपके अंदर नहीं आने चाहिए। वो क्या बोल रहा है? बहुत दूर तक मत जाना। आमीन। क्या चाहता है शैतान? जाइए आप, लेकिन बहुत दूर तक मत जाइए, बहुत गहराई से प्रभु को मत समझिए, क्योंकि वो जानता है कि जिस दिन ये वचन आपके अंदर जीवित हो गए, उस दिन आपको कोई रोक नहीं सकता। Praise the Lord, hallelujah. वो नहीं चाहता कि आप दूर तक जाएं, आप गहराई में जाएं, आप वचनों को समझें, आप वचन के अनुसार चलें।
मैंने आपको बताया था Bible पढ़ना क्या होता है। Bible पढ़ना चार तरीके से होता है। Bible को पढ़ना, Bible को मनन करना, Bible के वचन को याद करना और उन वचनों को अपने व्यवहारिक जीवन में उतारना, यह है Bible पढ़ना। सिर्फ एक चैप्टर पढ़ना Bible पढ़ना नहीं है। हालेलुया। इसलिए दृष्टांत कहा था, बीज का दृष्टांत परमेश्वर ने कहा था मत्ती तेरह, मत्ती तेरह अगर निकालेंगे तेरह तीन से आठ के बीच में, तो आप देखेंगे कि साहब बीज परमेश्वर बो रहा है, लेकिन शैतान क्या कर रहा है? उस बीज को निकाल रहा है। हेलो, शैतान आपके दोस्त के रूप में, कोई अच्छी कॉल के रूप में, एक गलत विचार के रूप में बाहर खड़ा हुआ इंतजार कर रहा है। आप जैसी चर्च से बाहर जाते हैं, इसलिए आप लिखते नहीं है ना, जो नहीं लिखता है उसके वचन और जल्दी पहले उतार निकालता है शैतान, क्योंकि आपको पता ही नहीं पास्टर ने क्या बोला है। हेलो, वचन को लिखना जरूरी है। जो मैं बोल रहा हूं उसको लिखिए कि आज क्या कहा है, फिर घर में जाइए उसको मनन करिए, उसको समझने की कोशिश करिए, याद करिए। आमीन। तब वो वचन आपके अंदर जीवित होंगे। Hallelujah, praise the Lord. अभी ब्रदर पूछ रहे थे कि प्रभु भोज हर संडे होता है या एक संडे होता है। मैं एक सवाल करता हूं, प्रभु भोज क्या है? आप क्यों ले रहे हैं? क्या आप जानते हैं? और अगर आप जानते हैं तो क्या आप प्रभु भोज के अनुसार चल रहे हैं? वो जीवन की रोटी जो यीशु है वो आपके अंदर जीवित है? प्रभु भोज क्यों लेते हैं? ताकि हर बार जब आप रोटी लें तो आपके अंदर यह एहसास होना चाहिए कि मेरे अंदर पवित्रता है और मेरे अंदर यीशु जीवित है, उसका जीवन आपके अंदर है और उस जीवन के अनुसार आप चल रहे हैं। Praise the Lord. इससे शैतान क्या चाहता है कि बहुत दूर तक उनको मत लेके जाओ, बहुत दूर तक ना जाओ। इसलिए वो क्या कहता है, बीज बोने वाला आया, तेरह का तीन बड़ी है, तेरह का तीन चार,
और उसने उनसे दृष्टांत में बहुत सी बातें कही।
हाँ,
एक बोने वाला बीज बोने निकला।
चौथा,
बोते समय कुछ बीज मार्ग के किनारे गिरे और पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया।
हाँ, पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिए। पक्षी कौन है यहां पर? शैतान। पक्षियों ने चुग लिए। क्यों चुग लिए? क्योंकि वो बीज आपके किनारे पड़े हुए थे, आपने उस बीजों की परवाह नहीं की।
उसकी कीमत को नहीं समझा आपने। आप चर्च आ रहे हैं, आप समझ नहीं रहे कि ये जो वचन है ये आपको क्या दे सकते हैं। व्यवस्था विवरण आठ का चार का कहता है कि इंसान रोटी से नहीं लेकिन परमेश्वर के मुख से निकले वचनों से जीवित रहेगा। आप उस जीवन को समझिए, समझिए कि ये वचन कितने जरूरी हैं। उसके मुख से निकले हुए वचन जो आपको जीवन दे रहे हैं। रोटी फिर भी आपको मार देगी लेकिन ये वचन आपको नहीं मारेंगे। इसलिए जब मार्ग में बीज बोने वाला बीज बोता है और आप उसकी कदर नहीं करते, क्योंकि मार्ग में गिर रहा है, इधर गिर रहा है, उधर गिर रहा है, आप ले नहीं रहे, इसलिए वो मार्ग में गिर रहा है। वचन आपके अंदर कैसे काम करेगा? वचन कब आप ले पाएंगे? जब आप वचन लेने के लिए आएंगे। आप कलीसिया में वचन लेने के लिए नहीं आए हैं, आप अपनी चंगाई के लिए आए हैं, आप नौकरी के लिए आए हैं, अपनी समस्याओं को पूरा करने के लिए आए हैं। घर से निकलते समय क्या आपने प्रार्थना की कि परमेश्वर आज मैं वचन सुनूं और मेरा जीवन बदले? अगर प्रार्थना की है, परमेश्वर जरूर बदलेगा, क्योंकि आप कलीसिया में बीज लेने के लिए नहीं आए, इसलिए बीज गिर रहा है इधर उधर, और जब इधर उधर गिर रहा है तो पक्षी आके उसे चुग रहा है। आमीन। तो शैतान की पहली रुकावट क्या है? कि बहुत दूर तक मत जाना। इसलिए जब आप Bible पढ़ने के लिए बैठते हैं, आपको आलस आता है, नींद आती है। आप पिक्चर देखिए, आपको नींद नहीं आएगी। आप फोन पे किसी की बुराई करिए कि आज देख मेरे पड़ोस में क्या हुआ, एक बहन ऊंचा बोल रही थी, उसके पति ने उसको मारा। क्या तूने देखा क्या? नहीं देखा तो नहीं, लेकिन उसकी आवाज से मैं पहचान गई। नींद नहीं आएगी आपको। जहां वचन पढ़ने बैठेंगे आपको नींद आएगी, क्योंकि शैतान नहीं चाहता है कि आप दूर तक जाएं। वचन आपको लगेगा आधा घंटा हो तो गया, पंद्रह मिनट हो गए ना, बहुत पढ़ लिया, बहुत पढ़ लिया। एक वीडियो है तीन घंटे की वीडियो, आपके हाथ नहीं थकेंगे। तीन घंटे तक आप वीडियो देखते रहेंगे, आपके हाथ नहीं थकेंगे, एक हाथ फिर दूसरा हाथ।
हैं? नीचे भी रख देते हैं, हाथ नहीं थकेंगे, क्योंकि बीज वचन आपको दूर तक लेके जाएगा। इसलिए आप वचन नहीं पढ़ रहे हैं, वचन नहीं पढ़ रहे हैं आप। आपकी गलती नहीं है, क्योंकि आप आत्मा में नहीं है। आप शैतान को पहला स्थान दे रहे हैं, आप शैतान को इज्जत दे रहे हैं, आप शैतान को बुला रहे हैं, आओ मेरे घर पे आओ। हालेलुया। इसलिए आप दूर तक नहीं जा रहे हैं। और और शैतान की इच्छा है कि आप दूर तक ना जाएं। Bible स्टडी में आपको नहीं आने का मन करता है, कोई ना कोई आ जाएगा आपके पास काम। आप सोचिए, अगर आप दूर तक नहीं आ रहे हैं, अगर वचन पढ़ने में आपको मुश्किल हो रही है, अगर आप वचन पढ़ने के लिए आपके अंदर आलस आ रहा है, आपको नींद आ रहा है, तो आप सोचिए कि शैतान आपके जीवन में काम कर रहा है। वचन एक ऐसी चीज है जिसका प्रकाशन आपको खोल देगा आपकी। Bible में पौलुस ने क्या कहा है कि मेरे मन की आंखों को ज्योतिर्मय कर। ये वचन जो है ये आपके मन की आंखों को ज्योतिर्मय कर देंगे। ये वचन आपको बताएंगे आप कौन हैं। ये वचन आपके अंदर से डर निकालेगा। ये वचन बताएगा कि यीशु आने वाला है। इस वचन के अंदर आप जीवन पाएंगे, प्रकाश पाएंगे और शैतान की चालों को समझ जाएंगे। इसलिए शैतान नहीं चाहता कि ये वचन आप समझें, ये वचन आपके अंदर आए। इसलिए उसे प्रॉब्लम नहीं कि आप कलीसिया में आते हैं रोज। कलीसिया में अगर आप वचन नहीं ले रहे हैं उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, आते रहिए आप। हालेलुया। वचन नहीं जाने चाहिए, दूर तक नहीं जाना चाहिए मेरा आदमी। ये तो शैतान कर सकता है। चुनना किसके हाथ में? परमेश्वर के हाथ में। लेकिन शैतान के हाथ में क्या है कि वो आपको ऐसा बना दे कि आप दूर तक नहीं। वचन की क्या जरूरत है यार, पति ने सुन लिया है ना, वो भी बता दे, कल पास्टर ने बोला था ना, और क्या होगा इससे ज्यादा वचन यार। आप समझ ही नहीं रहे हैं। आपका धंधा आप इस वचन पर आधारित है, आप नहीं समझ रहे हैं। अगर आप वचन समझेंगे, अगर इसका ज्ञान आपको मिल गया तो आप धंधा भी सही कर पाएंगे, आपको सही लोग मिलेंगे जो आपको सही सही मार्ग दिखाएंगे।
यस, आपको सही लोग क्यों नहीं मिल रहे? क्योंकि आपके पास जीवन का प्रकाश नहीं है। आप समझ नहीं पा रहे हैं कि कौन सही है कौन गलत है। आप अपने शरीर की इच्छाओं के अनुसार उनको अपने जीवन में एडजस्ट कर लेते हैं, क्योंकि वचन नहीं है। वचन आप सुन रहे हैं, वचन आप ले नहीं रहे हैं, वचन के अनुसार चल नहीं रहे हैं। रोज घर, घर से निकलने से समय जब घर पे वापस आते हैं तो आप जांचिए कि आज मैं किस वचन के अनुसार चला, Bible में कौन से वचन के अनुसार मैं चला हूं, आज किस वचन को मैंने मान दिया है। जब भी मैं घर में कुछ बात करता हूं या धंधे की कोई बात करता हूं या नौकरी की बात करता हूं तो कौन सा वचन मेरे सामने है। हालेलुया। प्रकाशित वाक्य बाईस का पंद्रह क्या कहता है कि जो झूठ की चाह रखते हैं, जो झूठ का साथ देते हैं, वो भी नरक में जाएंगे। क्या लिखा है? कुत्ते, टोहने और व्यभिचारी और हत्यारे, मूर्ति पूजक और हर एक झूठ का चाहने वाला और गढ़ने वाला बाहर रहेगा, स्वर्ग से बाहर रहेगा। हेलो, झूठ का चाहने वाला। अगर आपका दोस्त या आपका बॉस, जो आपको पता है कि वो झूठ बोल रहा है, और बिकॉज वो आपका बॉस है, बिकॉज वो आपका दोस्त है, और आप उसकी सराहना करते हैं, अरे नहीं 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 सर, क्या बात कर रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कर रहे हैं सर आप, बिल्कुल, अरे उस आदमी का तो हक मारना ही चाहिए। अगर आप उसके झूठ का साथ दे रहे हैं तो आप नरक में जाएंगे, Bible कहती है, Bible कहती है झूठ का चाहने वाला भी। अगर आप झूठ को अच्छा समझ रहे हैं कि क्या यार मेरे दोस्त ने यार कितना अच्छा काम किया यार, कैसे उसको बेवकूफ बनाया यार, मैं देख रहा हूं मेरे सामने उसको बेवकूफ बना दिया और उसको हजार रुपए ले भी लिया, उसको समझ में नहीं आया, अरे वाह। तो आपका झूठ जो दोस्त है वो तो नरक में जाएगा ही, भाई साहब आप भी जाएंगे। यस, Bible कहती है झूठ का चाहने वाला, झूठ को गढ़ने वाला नरक में जाएगा। अगर ये ज्ञान आपके पास होगा तो आप उस दोस्त से हट जाएंगे, क्योंकि मुझे स्वर्ग पसंद है। अगर ये ज्ञान है आपके पास, नो, ओके, आपको हजार रुपए मुबारक, आपको धोखा मुबारक।
Praise the Lord. शैतान कैसे आपको कमजोर करता है संसार में, यही तो उसका तरीका है। आप समझते हैं कि संसार में मैं हूं यार, प्रभु है ना मेरे साथ, प्रभु तो है, उसकी आत्मा है मेरे साथ, उसकी आत्मा तो है, लेकिन क्या आप प्रभु के अनुसार चल रहे हैं? क्या आप उसकी आत्मा के अनुसार चल रहे हैं? और वो तब तक नहीं चल पाएंगे जब तक ये वचन आपके अंदर नहीं होगा। हालेलुया। आपके अंदर उसका वचन होना बहुत जरूरी है। Hallelujah, praise the Lord. तो शैतान क्या चाहता है कि दूर तक मत जाना, Bible को दूर तक ना समझना, ज्ञान मत अब रिसीव करना, तो तो ठीक है। Praise the Lord, hallelujah. पहली रुकावट शैतान की ओर से कि वो चाहता है कि मसीह दूर तक ना जाए, Bible को दूर तक ना समझे, उस वचन को अपने अंदर ना ले, वचन के अनुसार ना चले। दूसरा, एक्सोडस 10, 10, 11।
यहोवा तुम्हारे संग रहे।
हाँ,
यदि मैं तुम्हें बच्चों समेत जाने देता हूँ, देखो तुम्हारे मन में बुराई है।
आमीन। क्या क्या मूसा ने कि हमें जाने दीजिए ताकि हम फिरौन, हम परमेश्वर की उपासना करें। फिरौन क्या बोलता है? दूसरी रुकावट क्या डालता है शैतान? कि बच्चों को लेकर मत जाओ। दूसरी रुकावट क्या डालता है? बच्चे। शैतान नहीं चाहता कि आपके बच्चे परिपक्व हो जाएं। शैतान नहीं चाहता कि आपके बच्चे परमेश्वर में आ जाएं। हालेलुया। इसलिए आजकल Facebook, Youtube उसने निकाले हैं कि बच्चों को उसी में लगा दो। और माँ-बाप भी इतने अच्छे हो गए हैं कि बच्चों को खिलाने के लिए, बच्चों को ब-, ब-, अपना उसका मन बहलाने के लिए आप, आप ही Facebook उसके हाथ में रख देते हैं। हालेलुया। शैतान नहीं चाहता है कि आपका बच्चा परमेश्वर को जाने। Praise the Lord. चलिए, आप परमेश्वर में हैं, आप दूर तक गए, आप परमेश्वर के वचन को समझने लगे, लेकिन शैतान की दूसरी रुकावट कि आपके बच्चों को आपसे छीन लेगा। आपके बच्चों में वो वचन नहीं आएगा। वो नहीं चाहेगा कि आपके बच्चे परमेश्वर को जाने, उस वचन को जाने, कभी नहीं चाहेगा वो। परमेश्वर क्या चाहता है? परमेश्वर ने इब्राहिम को क्यों चुना था? अगर हम पढ़ेंगे 18 का 19 पढ़िए, जेनेसिस 18 का 19। परमेश्वर की इच्छा थी, परमेश्वर जानता था कि इब्राहिम अपने बच्चों को बताएगा। पढ़िए बेटा 18 का 19, जेनेसिस 18:19।
हालेलुया। अठारह का उन्नीस ना पास्टर?
या
क्योंकि मैं जानता हूँ कि वह अपने पुत्र और परिवार को जो उसके पीछे रह जाएँगे आज्ञा देगा कि वे यहोवा के मार्ग में अटल बने रहे और धर्म और न्याय करते रहे, ताकि
आमेन, आमेन, आमेन। परमेश्वर कहता है मैं जानता हूं कि इब्राहिम अपने बच्चों को, उसके वंश के बच्चों को आज्ञा देगा। हेलो, क्या आज्ञा देगा? कि परमेश्वर में बने रहो, परमेश्वर के वचन में बने रहो। आपने आज्ञा दी है? आप आज्ञा देते हैं अपने बच्चों को? हालेलुया। आज शैतान क्या चाहता है कि आपके बच्चों को संसार की शिक्षा आपके बच्चों में आए। अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है, लेकिन पहले परमेश्वर की शिक्षा। आप भी अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, इंजीनियर, डॉक्टर, अच्छी जगह जा, इंग्लिश बोलना सीख, ताकि तू पचास साठ हजार चालीस हजार कमाए। Praise the Lord. लेकिन असली शिक्षा क्या है? अगर आपके बच्चे ने प्रभु के बारे में नहीं जाना, प्रेज द लॉर्ड, ना ही उसका उद्धार होगा, ना ही प्रभु उसे लेके जाएगा। और क्या होगा? आपके बाद आपका वंश प्रभु से दूर हो जाएगा। शैतान क्या चाहता है कि आप अगर चुने गए हैं, चलो ठीक है, लेकिन आपका चुनाव आपके वंश तक रहे, आपके वंश से आगे ना बढ़े। वो नहीं चाहता है कि चलो ठीक है, आप बन गए साहब टीचर, आप बन गए पास्टर। अब शैतान का मकसद है कि मैं तेरे बच्चे को आगे नहीं आने दूँगा। अब एक गलत स्पिरिट आपके बच्चे के अंदर डालेगा वो, जो माँ बाप का ही अगेंस्ट हो जाएगा वो बच्चा। वो समझेगा ही नहीं कि माँ बाप कहेंगे यहोवा को याद कर रहे पापा मम्मी क्या है सुबह से शाम तक आप Bible Bible पढ़ते, क्योंकि उसको एहसास नहीं है। आमीन। ये शैतान की चाल है। आपको नहीं पता है परमेश्वर आपके जीवन में काम कर रहा है, उसी तरीके से शैतान भी आपको पीछे खींचने के लिए रोज योजनाएँ बना रहा है। रोज, हर पल, हर पल वो आपके लिए योजनाएँ बना रहा है कि आपको किस तरीके से पीछे खींचे, किस तरीके से कमजोर करे, किस तरीके से आपके बच्चों को दूर करे।
Hallelujah, praise the Lord. नहीं चाहता वो, इसलिए फिरौन ने मना किया कि तो बच्चों को लेके मत जाना, तुम्हें जाना उपासना करने के लिए जाओ, अपनी पत्नी को लेके जाओ, अपने पैसों को लेके जाओ, लेकिन बच्चों को लेकर मत जाओ, क्योंकि वो जानता है ये जो बच्चे हैं यही उस वंश को आगे लेके जाने वाले हैं। हालेलुया। इसलिए आपका मेन मकसद होना चाहिए आपके बच्चे। इसलिए जब आप सुबह उठते हैं बच्चों को बैठाइए प्रार्थना के लिए। रात को सोते हैं, सोने से पहले फैमिली प्रेयर होनी चाहिए। आपका बच्चा बुरा मानता है, कोई बात नहीं। आपकी बेटी बुरी मानती है, कोई बात नहीं। प्रभु का वचन उसे दीजिए, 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 रोज दीजिए। वो जो वचन आप दे रहे हैं ना, वही शैतान का, शैतान का काट है, शैतान का तोड़ है, वही है, और कुछ नहीं है, और कुछ नहीं है। शैतान किसी ना किसी तरीके से आपके घर में घुसना चाहता है, और शैतान को पता है कि आप अपने बच्चे से बहुत प्यार करते हैं, आप अपने से ज्यादा अपने बच्चे से प्यार करते हैं। शैतान जानता है कि हर मां बाप की कमजोरी उसके बच्चा होता है, और वो बच्चे को ही हथियार बनाता है। फिरौन भी यही चाह रहा था, ये जो इजरायलीज हैं अपने बच्चों को अगर मिस्र में छोड़ के जाएंगे तो वापस आएंगे, वापस आएंगे। इसलिए उसने कहा बच्चों को यहीं छोड़ दो, बच्चों को लेके मत जाओ। Praise the Lord. मेरे भाई, मेरी बहन, ये आपकी ड्यूटी है कि आप अपने बच्चों को परिपक्व करिए। और वो कैसे होगा? सिर्फ बोलने से नहीं होगा, कि आपको भी उन वचनों के अनुसार चलना पड़ेगा। आपके बच्चों को अपने अंदर यीशु दिखाइए। ये बोलने से नहीं होगा कि सुबह पांच बजे उठो, Bible पढ़ो। आपको भी उठना पड़ेगा। आप तो सो रहे हैं और बच्चे का अलार्म लगा दिया आपने पांच बजे का। नहीं, आपको बच्चे को बताना पड़ेगा कि कौन सा जीवन है जो मैं चाहती हूं तुम जियो, वो जीवन आपको जीना है, तो आपका बच्चा जिएगा। हेलो, प्रेज़ द लॉर्ड। वही खाना देते हैं ना बच्चे को जो आप खाते हैं, ये अपने लिए अलग बनाते हैं, बच्चे के लिए अलग बनाते हैं। Praise the Lord.
आपका स्वभाव आपके बच्चे पर इफेक्ट करेगा। शैतान कोशिश करेगा, कोई बात नहीं। परमेश्वर के वचन में शक्ति है ब्रदर, परमेश्वर की प्रार्थनाओं में शक्ति है। आप कभी मत भूलिए, कभी मत सोचिए कि आपका बच्चा ठीक नहीं होगा। होगा, मेरा बच्चा आशीषित है, मेरा बच्चा अच्छा होगा, क्योंकि आप परमेश्वर से मांग रहे हैं। किसके लिए मांग रहे हैं? अपने बेटे के लिए। क्या मांग रहे हैं? गलत मांग रहे हैं? हेलो, कभी कभी आप हार जाते हैं कि यार अभी बच्चा निकल गया है यार, अभी तो ड्रग्स भी लेने लगा है, अभी तो ये भी लेने लगा है, अभी रहने दो यार, अभी बस बहुत हो गया यार। हारिए मत। परमेश्वर का वचन दो धारी तलवार है, वो गुदों को चीर लेता है। आप नहीं जानते, बस उस वचन को रिलीज करिए, रिलीज करिए अपने बच्चे के जीवन में। हालेलुया। आपको बच्चा किसने दिया है? परमेश्वर ने। हालेलुया। वो अधिकार है आपका, उसको परमेश्वर के वचन में डालना किसका हक है? आपका अधिकार है। आप लेके आइए, आप शैतान से छीनिए उसको। आपके पास परमेश्वर का सामर्थ्य है, उस शैतान से छीनिए। क्या शैतान दे है मेरे बच्चे को, यीशु मसीह के नाम से मांगिए उसे। क्या है आपके बच्चे के पास जो आपसे दूर कर रहा है उसको? गलत स्पिरिट। आपके बच्चा आपसे दूर क्यों हो रहा है? सिर्फ एक गलत स्पिरिट है जो उसके अंदर है। जिस दिन सही स्पिरिट उसके अंदर आ गई, उस दिन वो सेवा करेगा और आपको इज्जत देगा, मान देगा। यस, आपका बच्चा गलत नहीं है, वो जो बच्चे के अंदर गलत स्पिरिट है वो गलत है। और आपके पास परमेश्वर का अधिकार है कि आप उस गलत स्पिरिट को यीशु मसीह का नाम, यीशु मसीह का गुलाम बना दें। दूसरा कुरिन्थियों दस का पांच, अधिकार से कहिए। एक दिन करिए, दो दिन करिए, तीन दिन करिए, छह महीने करिए, साल भर करिए, दो साल करिए, करते रहिए उस अधिकार का उपयोग।
Praise the Lord. आपका बच्चा आपका बनेगा। हमें शैतान से अपने बच्चों को खींचना है और विश्वास करिए परमेश्वर आपका साथ देने के लिए तैयार है। उदास मत होइए, हार मत मानिए कि अब नहीं होगा। नहीं, मेरा बच्चा है, मुझे दिया परमेश्वर ने, मैं शैतान का नहीं होने दूंगी। बस शैतान का है मकसद कि वो अपने बच्चों को दूर ले जाए। तो दूसरी रुकावट क्या है शैतान की ओर से? कि बच्चों को आप परमेश्वर की वाणी ना समझाएं, बच्चों को आप परमेश्वर का वचन ना दें, बच्चों के मन में आप परमेश्वर का वचन ना बोएं। यह शैतान की चाल है। Hallelujah, praise the Lord. तीसरी, तीसरी रुकावट, हालेलुया, दस का चौबीस, एक्सोडस टेन ट्वेंटी फोर। तब फिरौन ने मूसा को बुलाकर कहा, तुम लोग जाओ, यहोवा की उपासना करो, अपने बालकों को भी संग ले जाओ, केवल अपनी भेड़ बकरी और गाय बैलों को छोड़ जाओ। हेलो।
हेलो।
तीसरी रुकावट शैतान की ओर से क्या है? कि आप बलिदान ना चढ़ाएं, आप बलिदान ना चढ़ाएं। शैतान नहीं चाहता कि आप परमेश्वर पर बलिदान चढ़ाएं। परमेश्वर की वेदी कब जीवित होगी? परमेश्वर की वेदी कब सक्सेस हो, सफल होगी? जब आप बलिदान चढ़ाएंगे। हालेलुया। शैतान नहीं चाहता कि आप बलिदान चढ़ाएं, अपने अहम का बलिदान, अपने व्यभिचार का बलिदान, अपनी इच्छाओं का बलिदान। मैं परमेश्वर को चाहता हूं कि परमेश्वर मुझे स्वीकार करे, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? बलिदान चढ़ाना पड़ेगा। शैतान क्या चाहता है? बच्चों को भी लेके जाओ, तुम भी जाओ, परमेश्वर की उपासना करो, लेकिन अपने गाय बैलों को छोड़ जाओ। हेलो, बलिदान छोड़ जाओ, क्योंकि आपका बलिदान ही आपको परमेश्वर से मिलवाएगा। आपका बलिदान ही परमेश्वर के स्वभाव के अनुसार आपको बनाएगा। उत्पत्ति एक का छब्बीस क्या कहता है? आओ हम इन्हें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचें। परमेश्वर ने क्यों आपको रचा है? ताकि आप उसका स्वभाव आप में आए, उसका स्वरूप आप में आए। परमेश्वर क्यों बलिदान चाहता है? कि आप में उसका स्वभाव आए। जब आप उसकी वेदी पर आए तो उसके स्वभाव को लेकर आए।
आप में वो दीनता है, वो नम्रता है। हालेलुया। कुछ लोग समझते हैं कि मसीह जीवन जीना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। मैं कल पढ़ रहा था मैं कि बहुत लोग समझते हैं मसीह जीवन जीवन, लेकिन परमेश्वर यीशु मसीह खुद कहता है बहुत आसान है। हालेलुया। मत्ती, मैथ्यू 11:29-30, मैथ्यू 11:29-30, बहुत आसान है मसीह जीवन जीना। उसकी जो आज्ञाएं हैं बोझिल नहीं है। हालेलुया। पहला यूहन्ना में लिखा हुआ है,
मेरा जुआ
मेरा जुआ,
मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो।
मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूं, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे।
और
क्या कहता है? मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो, क्योंकि मैं मन में दीन और नम्र हूं। तीसवां,
क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोझ हल्का है।
हालेलुया, क्योंकि मेरा जुआ सहज है, मेरा बोझ हल्का है, मेरी आज्ञाएं हल्की हैं, मसीह जीवन हल्का है। Praise the Lord.
Hello hello hello
आप लोग समझते क्या, अरे यार आज्ञाएं मानना कितने मुश्किल है यार, है यार, कैसे यार हम लोग संसार में रह पाएंगे यार। अभी पास्टर बोलते हैं कि झूठ मत बोलो यार, बिना धंधा किसी झूठ, बिना झूठ के हम क्या कर जी सकते हैं क्या?
hello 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 hello.
किसी और को मान सम्मान मत दो। अरे यार मुझे तो अपने ऑफिस में जाते ही अपने बॉस के पैर छूने पड़ते हैं, क्या करूं, 15,000 रुपये देता है, मैं ही नहीं सब लोग छूते हैं तो मुझे भी छूने पड़ते हैं। हाँ मैन, मेरा जुआ हल्का है, मेरा बोझ हल्का है। आपके लिए पता क्यों भारी है? परमेश्वर का बोझ आपको क्यों भारी लगता है पता है? परमेश्वर का बोझ आपको क्यों भारी लगता है? क्योंकि आप अकेले उठाना चाहते हैं। जिस दिन आप पवित्र आत्मा के साथ चलेंगे ना, जिस दिन आप उसकी आत्मा की अगुवाई में चलेंगे ना, कुछ भी आपको भारी नहीं होगा, कुछ भी भारी नहीं होगा। हालेलुया। आप परमेश्वर की महिमा करेंगे। आपको क्यों भारी लग रहा है? क्योंकि आप अकेले चल रहे हैं, अकेले आप चल रहे हैं इसलिए भारी है।
जिस दिन आप प्रभु की आत्मा के अनुसार, जिस दिन आपने ये सोच लिया कि मेरे जीवन का हर काम प्रभु की आत्मा के अनुसार ही होगा, जिस दिन आपने सोच लिया कि मेरे जीवन का मैं कोई भी फैसला प्रभु के अनुसार ही लूंगा, जिस दिन आपने ये फैसला कर लिया कि प्रभु का, मेरे जीवन में प्रभु का वचन ही काम करेगा, उस दिन उसका जुआ आपको हल्का लगेगा। आमीन। अगर आप हारेंगे ना, उसमें भी जीत लगेगी आपको। यस, आप समझ जाएंगे। इसलिए लिखा हुआ है, धन्य है वो जो परीक्षाओं में स्थिर रहते हैं। हालेलुया। और याकूब एक का दो क्या कहता है कि जब भी विभिन्न परीक्षाओं में पढ़ो तो इसे आनंद की बात समझो। किसके लिए आनंद की बात है? क्योंकि वो अकेला नहीं है। उसका, वो जानता है कि मैं प्रभु का जुआ हल्का है, उसकी आज्ञाएं हल्की हैं। मेरे भाई, हेलो, इसलिए बलिदान जलाना जरूरी है। लेकिन शैतान नहीं चाहता कि आप बलिदान चढ़ाएं। शैतान आपको शिक्षा देगा कि अरे यार, दशांश क्यों देने का है, क्यों देने का है? कभी गए सौ दो सौ पांच सौ रुपए डाल दिए, बहुत हो गया, क्या है, हम लाखों कमाएं और दे दें ऐसे ही। शैतान डालता है मन में। शैतान नहीं चाहता कि आप बलिदान दें, क्योंकि आपका, आपका स्वभाव ही आपको परमेश्वर के पास लाता है और आपका स्वभाव ही आपको परमेश्वर से दूर करता है। हालेलुया। जब आप वेदी पे आते हैं, आपको बलिदान चढ़ाना है। जब भी आप वेदी पे आएंगे, जब भी प्रभु के सामने आएंगे, आपको बलिदान चढ़ाना है। आपकी प्रार्थना क्यों नहीं पूरी होती है? आपकी प्रार्थना क्यों पूरी नहीं होती? आपके पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी मन में व्याकुलता क्यों है? बेचैनी क्यों है? क्योंकि आप वेदी पर तो आए हैं, लेकिन आपने सच्चा बलिदान नहीं चढ़ाया है। आपने बलिदान नहीं चढ़ाया है। जब आप बलिदान चढ़ाएंगे, परमेश्वर आपको स्वीकार करेगा।
Praise the Lord. बलिदान आपको प्रभु के योग्य बनाता है, प्रभु की आज्ञाओं के अनुसार आपको चलाता है। बलिदान है वो। इसीलिए आप क्रूस को नहीं समझ पा रहे हैं, इसलिए आप यीशु के बलिदान को नहीं समझ पा रहे हैं, क्योंकि आप बलिदान नहीं कर रहे। इसलिए यीशु आपके अंदर काम नहीं कर रहा है। इसलिए आप उसके बलिदान को, उसके, उसके सेक्रीफाइस को, उसके लहू बहाने को नहीं समझ पा रहे हैं, क्योंकि आप बलिदान नहीं कर रहे हैं। जब भी आपको वेदी में आना है, आपको बलिदान करना है, और शैतान नहीं चाहता है। इसलिए शैतान आपके अंदर अहम लेकर आता है, घमंड लेकर आता है। अरे परमेश्वर क्या करेगा मेरा, घर से निकल, घर पे निकला, घर पे मैंने Bible पढ़ ली है, प्रार्थना भी करी, स्तुति भी करी, हो गया, ठीक है। जब न्याय का दिन आएगा, जब वो लेने के लिए आएगा, उस दिन आपको एहसास होगा कि आपने बलिदान नहीं चढ़ाया। आपने याद तो किया, लेकिन आपने बलिदान नहीं चढ़ाया। बलिदान चढ़ाना बहुत जरूरी है। आप वेदी के पास आए हैं, परमेश्वर के तंबू में क्या सिखाया याजकों को? बलिदान चढ़ाना। यीशु मसीह ने क्या दिया है? बलिदान। आमीन। तभी तो वो जीवित हुआ। जब तक उसने बलिदान नहीं दिया, क्या वो जीवित हुआ? जब तक उसने बलिदान नहीं दिया, क्या वो जीवित हुआ? अगर आपको यीशु का जीवन पाना है तो आपको बलिदान देना पड़ेगा। अगर आप बलिदान नहीं देते हैं, आप उस जीवन को नहीं पा सकते, ना ही आप उस जीवन को समझ सकते हैं। इसलिए परमेश्वर क्या कहता है? मत्ती पांच का तीन, धन्य है वो जो मन के दीन है, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। घमंड का बलिदान, नफरत का बलिदान, व्यभिचार का बलिदान आप चढ़ाएंगे तो आप दीनता पाएंगे।
Hello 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 hello.
Hallelujah, आमीन। धन्य है वे जो मन के दीन है। चौथा, प-, पांचवा क्या बेटा?
धन्य है वे जो नम्र है, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे।
हाँ, आमीन। जब तक आप घमंड का, ईगो का बलिदान नहीं चढ़ाएंगे, आप में नम्रता नहीं आएगी। इसलिए Bible में लिखा है कि कोई, कोई गाल, कोई तुम्हारे एक गाल पे थप्पड़ मारे, दूसरा गाल आगे कर दो। मैथ्यू 5:38।
क्योंकि बलिदान चढ़ाना जरूरी है। ये पूरा जो पहाड़ी उपदेश है ये बलिदान पर है। पांचवां अध्याय पढ़िए, बलिदान पर है। हमारी धार्मिकता क्या है और फारसियों की धार्मिकता में फर्क क्या है? बलिदान। फारसियों की धार्मिकता और हमारी धार्मिकता में क्या क्या परिवर्तन है? बलिदान का। फारसियों की धार्मिकता के पास बलिदान नहीं है, हमारे पास बलिदान है। इसलिए उसने कहा, लिखा है अगर कोई किसी बीवी के संग, किसी और दूसरी औरत के संग गलत काम करता है तो उसे, उसको हत्या, उसके ऊपर हत्या का आरोप होगा। लेकिन यीशु की धार्मिकता क्या कहती है? अगर कोई दूसरी औरत को गलत निगाह से देखता भी है, मन की शुद्धता, धन्य है वो जो मन के शुद्ध हैं, मत्ती पांच का आठ, क्योंकि वही परमेश्वर को देखेंगे। जब तक आप अपने अंदर बलिदान नहीं करेंगे, जब तक आप वेदी के सामने आकर बलिदान नहीं करेंगे, आप वेदी आपको स्वीकार नहीं करेगी। और यही शैतान की, शैतान का तरीका है। शैतान चाहता है आप चर्च आइए, Bible पढ़िए, कोई बात नहीं, बलिदान मत करिए। वो आपको बलिदान से रोकता है और आप आसानी से रुक जाते हैं कि कोई देख तो रहा नहीं है यार, कोई देख तो रहा नहीं है, अगर मैं नहीं भी कर रहा हूं बलिदान, कौन देख रहा है? वो देख रहा है, वो देख रहा है। शैतान आपको बलिदान करने से रोकेगा हमेशा। याद करिएगा, एनालाइज करिए अपने जीवन को, वो हमेशा आपको बलिदान करने से रोकेगा, क्योंकि जहां आपने बलिदान करना सीख लिया, वेदी आपको स्वीकार कर लेगी। शैतान यही चाहता है। शैतान जानता है कि आप, प्रभु आने वाला है, रैप्चर होगा, बादलों पर सवार होकर यीशु मसीह आएगा, चारों दिशाओं में उसके स्वर्गदूत जाएंगे और जिनको चुना होगा उसको ऊपर लेके जाएगा। शैतान यही चाहता है कि कम से कम लोग जाएं ऊपर, और जिन्होंने बलिदान नहीं किया होगा वो नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे। मैं आपको लिख के दे दूं, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे आप, क्योंकि बलिदान ही वेदी स्वीकार करेगी। यीशु ने बलिदान दिया है, उसने अपनी आत्मा आपको दी है ताकि आप यीशु जैसे हो जाएं, ताकि वो नौ फल आप में आ जाएं। वो नौ फल आप में कब आएंगे? जब आप में गलत फल निकलेंगे। जब आप गलत फलों का बलिदान करेंगे, पवित्र आत्मा के नौ फल आएंगे। तभी तो परमेश्वर स्वीकार करेगा आपको। पवित्र आत्मा की छाप इफिसियों एक का तीस, उसी के द्वारा वो आपको स्वीकार करेगा, उसी के द्वारा वो आपको लेके जाएगा। हालेलुया। तो शैतान क्या चाहता है? शैतान नहीं चाहता है। इसलिए अंतिम समय में पौलुस तीमुथियुस को क्या बोलता है? खरी शिक्षा दे, खरी शिक्षा दे। दूसरा तीमुथियुस चार का दो और तीन। लोगों को पसंद नहीं आती शिक्षाएं। क्या बोलता है? चार का दो, दूसरा तीमुथियुस चार का दो,
कि तू वचन का प्रचार कर, समय और समय, समय और असमय तैयार रहे, सब प्रकार की सहनशीलता और शिक्षा के साथ उल्हाना दे और डांट और समझा।
डांट और समझा। डांट अगर जो नहीं मानता उसको डांट। किसको डांट? क्योंकि बलिदान नहीं दे रहे हैं आप। आप कलीसिया में आने के बाद अपने स्वभाव का बलिदान नहीं कर रहे हैं। आप कैसे परमेश्वर आपको स्वीकार करेगा? जब आपका मन चाहता है कलीसिया आए, जब आपका मन चाहे नहीं आए, जब आपका मन चाहे बैठे। आप क्या मजाक समझ रहे हैं कलीसिया को? आपने मजाक समझ लिया है क्या? नहीं मेरी बहन, मजाक मत समझिए। अगर आप लोग इसलिए बैठे हैं कि चलो सुना वचन वचन सुना, बस पास्टर से प्रार्थना कराई और हम निकल लेंगे, हो गया कलीसिया। नहीं, पास्टर की प्रार्थना भी तभी आपके जीवन में काम आएगी जब आप बलिदान करेंगे। मैं आपको सच बता रहा हूं मेरी बहन, बलिदान करना सीखिए। आप वेदी के सामने आए हैं, हमें रोज अपने आप को प्रभु के योग्य बनाने के लिए चेष्टा करनी है। हर दिन हमें जीवन जीना है कि हम प्रभु के योग्य बने। यही जीवन है और कुछ नहीं है। ये आपके साथ जाने वाला है और कुछ नहीं।
आपके साथ कौन जाने वाला है? ये अंतिम समय आ रहा है जब ये Bible भी इन वचनों को याद करिए, और वचनों को याद करिए नहीं, वचनों के अनुसार जीना शुरू करिए। जो वचन कहता है बस समझ लीजिए, वचन ने कहा है, वचन के अनुसार ये लिखा है। बलिदान करना सीखिए आप वेदी के पास। तो तीन रुकावटें शैतान की ओर से आती हैं हर हर मसीह के जीवन में। पहला कि वो नहीं चाहता कि आप दूर तक जाएं, आप गहराई तक जाएं, आप गहराई तक परमेश्वर को समझें। दूसरा कि नहीं, आप अपने बच्चों को परमेश्वर के चरणों में लेकर आएं, आप बच्चों को परिपक्व ना करिए, बच्चों को ज्ञान मत दीजिए। और तीसरा कि आप वेदी के सामने बलिदान मत करिए। ये तीन रुकावटें हैं जो शैतान हर मसीह के जीवन में लेकर आता है, और हर मसीह के जीवन को वो कमजोर करना चाहता है, क्योंकि वो जानता है कि परमेश्वर की योजना पूरी होगी। शैतान का मकसद है किस तरीके से बस आप मसीहों को वो कमजोर करे, ताकि आप प्रभु के योग्य ना बन सकें और ना ही आप रैप्चर में जाएं। आज का वचन आपको समझ में आया? आया? Praise the Lord. अब ये तीन रुकावटें आपके जीवन में काम करेंगी? अरे अभी भी हाँ के ना? नहीं। ये अब मेरे जीवन में एक अहद बांध लीजिए। अपने बच्चे के लिए जिम्मेदारी आपके ऊपर है। ये मत बोलिए क्या करें पास्टर, वो सुनता ही नहीं है। आपकी जिम्मेदारी बच्चों के लिए रोज भरिए उनके मन में। हालेलुया। आज का वचन अच्छा लगा आपको? Praise the Lord. Hallelujah. जो Youtube पे देख रहे हैं, जो जूम में हैं, उनके लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। पिता परमेश्वर देखने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष मांगता हूँ और आप के लिए कहता हूँ कि इन तीन रुकावटों को दूर करिए। परमेश्वर आपके साथ है और हर पल आपके साथ खड़ा हुआ है। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगता हूँ, देखने वाले हर भाई बहन के लिए चंगाई मांगता हूँ, सुख मांगता हूँ, आनंद मांगता हूँ। यीशु मसीह के नाम से मांगता हूँ। प्रार्थना आपने सुनी कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन। God bless you. जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया, हालेलुया। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। आप करते हैं? आमीन।